हलो बच्चो नमस्कार प्यारे बच्चो आज हम 13 चेप्टर सर्फेस एरिया एंड वॉल्यूम सुरू करने जा रहे हैं और उसके बाद लगबख हमारे सारे चेप्टर कवर हो गए है ठीक है इसके बाद मैं कोशिक करूँगा कि मैं 13 चेप्टर के बाद आपको 10 चेप्टर करवाँ ठीक है चलिए अब सबसे पहले हम 13 चेप्टर सुरू करने जा रहे हैं जिसके अंदर सबसे पहले कुछ 6-7 फिगर यानि 3D फिगर के फॉर्मले जानने जूरत है जैसे क्यूब क्यूबाइड ठीक है कॉन ठीक है सिलेंडर स्फेयर हैमिस्फेयर इस तरीके से तो आईए पता करते हैं सबसे पहले सबसे पहले पता करेंगे क्यूब घन बच्चो घन कुछ इस टाइप का होता है ठीक है बच्चो इसकी लेंथ भी A होती है ब्रेथ भी A होती है और हाइट भी A होती है ठीक है तीनो ए होते हैं लेंथ भी ब्रेथ भी हाइट भी तीनो क्या होते है बच्चो ए तो जब लेंथ भी A हो ब्रेथ भी A हो साइड भी A हो मतलब तीनो के तीनो सेम हो तीनो के तीनो क्या हो बच्चो सेम हो तो ऐसी situation में word आता है सबसे पहले volume of cube घन का आईतन क्या आता है? घन का आईतन और बच्चो आईतन क्या चीज होती है? अब ही जैसे आपके सामने कोई भी table रखी होगी तो उसकी length, उसकी breath, उसकी height कुछ ना कुछ होगी अब उसने उतनी जगा cover कर ली उपर height में भी, length में भी, breath में भी उसकी जगा पे और कोई जगा place नहीं कर सकते हो हाँ, उसके अंदर आपने slots बना रखे हैं आप उसके अंदर कुछ रख रहे हो, वह एक अलग बात है लेकिन आप अब उस जगा पे कोई दूसरी जगा place नहीं कर सकते हो ठीक है, तो वह होगी आपका volume ठीक, तो इसका, अब देखिए बच्चो अगर मैं बात करूँ, ये भी ए, ये भी ए तो भई, मतलब length भी A है breath भी A है, तो भई, इसका area A square क्योंकि cube के सारे surface square shape में होते हैं तो total surface होते कितने हैं अपने जिस भी कमरे में अभी आप बैठे हो उसके surface गिन लो, कितने, एक आपके सामने होगा ये आपके बीचे होगा, एक उपर, एक नीचे एक आपके left side, एक आपके right side ठीक है, तो दोनों तरफ होगा, ठीक है तो आपने आप कितने 6 surface, तो यानि जब square surface है, square का area होता है A square, और total surface कितने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे तो यानि कि 6 A square, ठीक है इसके बाद आता है, इसके बाद क्या आता बई sorry, volume, मैं तो surface area बता दिया, sorry बच्छो, sorry volume होता है A cube, volume होता है A cube length, breadth, और height अगला आता है, surface area surface area of cube, sorry, ये बोल दिया हमने, ये था वो 6 A square मतलब क्या, इसका area, इसका area, एक का area A square तो 6 surface है तो 6 A square, ठीक है घन का प्रिष्टे 6 तरफल घन का प्रिष्टे 6 तरफल ठीक है, अगला, lateral surface area lateral surface area area of cube ठीक है, घन का घन के 4 दिवारी का छेतरफल घन के 4 दिवारी का छेतरफल ठीक है जी, तो कितना होगा बच्छो, 4 दिवारी, मतलब 1, 2, 3, 4, 4 दिवार होते हैं तो 1 का a square तो 4 का 4 a square ठीक है अगला आता है, cuboid मतलब घनाब घनाब में length, breath और height तीनों लगभग क्या होती बच्छो, अलग अलग होती है यह होगी, यह length यह breath और यह height ठीक है, अच्छा, length, breath और height तीनों होगी ठीक जी, अब देखो, तो अब ऐसे में volume of volume of cuboid कितना होगा बच्छो, length into breath into height ठीक है, घनाब का आईतन अगला, surface area of cuboid गनाब का प्रिष्टे छेतरफल ठीक है, तो क्या होगा बच्छो, देखो length, breath एक बार, length, breath एक बार यानि, दो बार length, breath फिर breath, breath और height breath और height दो बार, ठीक है, उसके बार क्या होगा बच्छ लेंथ हृपई, length और height तो मतलब दो बार, यानि कि चाहे मैं length breath लेलू, चाहे मैं breath, height लेलू, चाहे मैं length और height लेलू दो दो बार आ रहे हैं तो 2 LB plus BH plus LH ठीक है उसके वाद लेटरल लेटरल सर्फिस एरिया चार दिवारी का एरिया एरिया ओफ क्योवाइड घनाब के चार दिवारी का दिवारी का छेतरफ़न ठीक है तो क्या हो जाएगा टू इंटू एल प्लस बी ठीक है इंटू में एच एच दोनों में कॉमन रहेगा ठीक है फड़ा फटी से नोट करो भई जल्दी से नोट करो इसे कर लिया नोट चलो कि इसके वाद आता है कि सिलेंडर कि बेलन ठीक है जी कुछ चुछ यह से भगे में कि इसकी इसका एक रेडियस होगा आर कि और यह हाइड हुए गी एक ठीक है तो चली एक वाल्यूम आफ इस्टि एंडर कि होगा PY R SQAIR H ठीक है क्यों क्यों कि वόलुम क्या जितना इरिया है उसके साथ हाइट तो सर्कल का इरिया PY R SQAIR और हाइट एच है भेलन का इस तन ठीक है अगला है करवड वी सर्फेस एरिया और सिरेंडर 금owski बेलन का वक्र प्रिषट छहत्रफल बेलन का वक्र प्रिषसेधरफल तो क्या बनेगा 2พाई आर क्योंकि देखो कर्व यह है ना यह हिस्सा कर्व है यानि सर्कल के चारो तरफ टच तो सर्कल का चारो तरफ क्या होता है सर्कं फ्रेन्स 2 पाई आर अब जितनी height है उतना तो touch करो गई तो 2 pi r h ठेक है अब आता है total curve surface area total curve surface area of cylinder ठेक है बेलन का cool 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 ठेक है तो कितना है बई देखो 2 pi r h ये तो 4 तरफ का है उपर नीचे 2 circle तो 2 circle का 2 pi r square तो 2 भी common pi भी common r भी common h plus r ये आपका क्या बज़िक है बई ये आपका आगया ये आपका आगया total curve surface area of cylinder ठेक है next next बच्चो कौन कौन मतलब संकू संकू कैसे बनता बच्चो जब cylinder में से ही हम ऐसे slant height काटके निकाल लेते हैं ठेक है तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा ये चीज़ यानि आपके birthday वाली topi या ice cream का कौन ठेक है इसमें ये radius ये height और ये slant height ठेक है L बराबर slant height ठेक है slant height का मतलब क्या भई slant height का मतलब तीरिय कुछ आई ठेक है अच्छा अब slant height जो है बच्चो अगर मैं आपको बताऊ slant height का relation क्या होता है H और R के साथ तो ये 90 degree है तो देखो 90 degree के सामने वाला hypotenious होता है तो इसका मतलब L का square बराबर ये perpendicular H का square ये base R का square तो ये relation होता है ठेक है L square बराबर H square plus R square मतलब अगर L की value निकालनी है तो square वहां ले जाओ under root H square plus R square ये बनी गया अगर H की value निकालनी है तो R square को इधर ले जाओ L square माइनस R square और under root ये बनी और अगर R की value निकालनी है तो L square माइनस H square under root ये हो गया तो ये तीन बनी बनेगी ठीक है L की L बड़ा है इसलिए दोनों plus H चोटा है तो minus R चोटा है तो minus अब बारी आती है volume की तो volume of कोण volume of कोण संकू का आइतन हाँ जी तो कितना है वही यानि ये देख रहे हो cylinder के तीन हिस्से कर दिया मैंने एक दो और तीन तीसरा हिस्सा तो मतलब cylinder के आइतन का यानि 1 by 3 पाई आर स्क्वेर एच यानि जो cylinder का volume है उसी का 1 by 3 हिस्सा ठेक अगला curved surface area area of कोण संकू संकू का वकरप्रिष्ट छेदरवल तो कितना है पाई आर और किसको चूओगे इसके करव वाले बार्ट को यानि पाई आर एल ठेक है पाई आर एल फिर टोटल कर्व सर्फेस एरिया टोटल कर्वड सर्फेस एरिया कुल वकरप्रिष्ट छेदरवल ठेक है बराबर क्या है बलाब पाई आर-एल तो ही पलस पाई आर-स्क्वेर ठीक है? तो Pi और आर common आ गया L पलस आर पता न Pi आर क्यों आ है Pi R square क्यूνकि नीचे सरकल है Pi R square ठीक है? इस तरीके से तो ये बन गया इसके बाद आता है Sphere इसके बाद क्या आता है? Sphere Hindi में गोला अब देखो Sphere मैं बना तो सकता नहीं इस फेर में बना तो सकता नहीं, इसलिए मैं आपको बता दूँ कि जो स्फेर होता है वो आपका हो गया, फुट बोल, किर्केट बॉल, बास्केट बोल, ठीक है, तो जितने भी बॉल होते हैं, गेंद होते हैं, वो सारी, ठीक है, तो ये इसका अपने आप में रेडियस हो गय गोले का आइतन, गोले का आइतन, तो होता है, चार बटा तीन, पाई आर क्यूब, क्योंकि हाइट वाइट का कोई लेना देना नहीं है, अगला सर्फेस एरिया, ओफ स्फेर, ठीक है, गोले का प्रिष्टेश हे दरफल, अब सुन लो, अब गोले का प्रिष्टेश हे तोटल बोले या टोटल सर्फेस एरिया बोले टोटल उचे चाह सर्फेस एरिया बात एक ही है ठीक है तो क्या होता है 4 pi r square क्या होता है 4 pi r square तो चाहिए surface area बोल दे चाहिए total surface area बोल दे बात एक ही है ठीक है note कर लो इसको जली से फटा फट कर दो जाख ही एक ही है ठीक है चलिए नोट कर लिए होगा ये लास्ट रहा गया लास्ट कर रहा गया है मी स्फियर ठीक है अरद गूला ठीक है तो अरद गूला क्या होता बच्छो कुछ ऐसा कटोरे जैसा होता है ठीक है ये रेडियस और ये हाइट जितनी रेडियस उतनी हाइट हाइट जो होती है रेडियस के बराबर ही होती है ठीक है चलो तो अंजी वॉल्यूम ओफ हैमिस्फेर वॉल्यूम ओफ हैमिस्फेर अरद गूले का आइतन तो वहाँ फोर भाई थ्री पाई आर स्क्वेर था तो ये कितना हो जाएगा ठीक है अर्ध गोले का वक्र पे सेत्रफल में अर्द गोले का वक्र पेर सेथरफ म है के टोटल सुरी यहां पयालगा कट अधरें पहल़ तोटल करव सेयरी है कर सर्फए सेयरी है टेक यह कुल और प्रफ कलेrist लभल तो कितना आएगा बई देखो 2πr तो ये नीचे-नीचे का उपर एक सरकल भी है तो 2πr और 1πr 3πr स्क्वार कितना आएगा 3πr स्क्वार कोई दिक्कत चलो नोट करो इसे तो बच्चो इसी के साथ आज की किलास का अंत कर रहा हूं मैं ठीक है और अब तुम कहोगे कि सर आज तो कुछ पढ़ाया ही नी तो भाई पढ़ाया है ठीक है ये जो सारी चीजे है ना ये अभी आपको लग रही होगी कि या रही तो इतना सा पढ़ा के चल दिये लेकिन इतना सा नहीं है ये बहुत कुछ है इसमे ठीक है इसको आपको तीन बार करन जिसमें से दो बार करना है देखके और एक बार करना है बिना देखे आप कहोगा कि सर एक ही बार में सारे फॉर्मले आद करने तो हाँ जी करने है क्योंकि जब 13.1 में सुरू करवाऊंगा तो इन सारे फॉर्मलों की जरूरत एक साथ पढ़ेगी ठीक है क्योंकि आप combination of figure से इस वजे से बच्चों आपको पूरा करना है ठीक है तो चलिए आज की class यहीं समाप्त करते हैं मिलते हैं next class में और इसको पूरा कर लेना बच्चों ठीक है और अगली class में इससे आगे questions करेंगे और काफी सारे questions करेंगे चलिए बाई